NDPS act के तहत दो मुकदमे जो हैं दो थानों में दर्ज हुए थे, जिसमें गग्गल पुलिस स्टेशन में 104.22 ग्राम जो चिट्टा है उसके साथ दो लोगों को अरेस्ट किया गया है और ये व्यक्ति जो है एक पंजाब के रहने वाले और एक ज्वाली क्षेत्र के रहने वाले हैं। इसमें फर्दर जो है पुलिस थाना गग्गल में इनको जो है NDPS की एक्ट की धारा 20 के तहत जो है कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। आज इनको कोर्ट में पेश करके इनका पुलिस रिमांड लिया गया है और फर्दर ये इतनी खेप जो है इस तरह की कहाँ के लिए ये लोग लेके आए थे और इनके जो यहाँ के नेटवर्क है जिसमें ऐसा जो प्राइम व्यवसाय पता चल रहा है कांगड़ा और पालमपुर ये दो क्षेत्रों में ये व्यक्ति एक्टिव थे, तो उस पर पुलिस फर्दर जो इन्वेस्टिगेट कर रही है और इस चेन के जो अन्य मेंबर्स हैं उस पर हम फर्दर इन्वेस्टिगेशन का फोकस इसमें बढ़ाएंगे। इसके साथ ही पुलिस स्टेशन रक्कड़ में जो है 2.91 ग्राम चरस के चिट्टे के साथ जो है व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है। उसमें भी जो है सोर्स जो है वो आइडेंटिफाई कर लिया गया है और फर्दर जो है उसमें पुलिस जो है उस दिशा में आगे जो है प्रयासरत है कि हम उस रक्कड़ एरिया में जो एक्टिव मेंबर्स हैं उनकी भी चेन बना के उनके खिलाफ जो है लीगल एक्शन इनिशिएट करें।
मैम, पुलिस लगातार अभियान जो है वो छेड़े हुए हैं, नशा जो बेच रहे हैं उन्हें पकड़ भी रही है, बावजूद इसके जो है वो दिन प्रतिदिन ये नशे के मामले जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जैसे हमने 2 महीने जो है कांगड़ा ज़िला में जो है ये एक डेटा जनरेशन जैसे जिसको कहते हैं, इन्फॉर्मेशन क्या है हमारे पास, और लोगों से भी काफ़ी इसमें सहयोग हमें मिला और काफ़ी सारी जानकारी जो है हर क्षेत्र से सामने आई है, जिसमें जो इस तरह की एक्टिविटीज़ में पेडलर्स हैं या खुद एडिक्ट्स हैं उनकी जानकारी पुलिस ने एक डेटाबेस तैयार किया हुआ है कांगड़ा ज़िला में। और इस पूरे होमवर्क को करने के बाद जो है अब हम टारगेटेड वे में जो है इस पर कार्य कर रहे हैं और आने वाले समय में और भी हमारे इसी तरह के टारगेट्स हैं, हर एक एरिया के अपने टारगेट्स हैं, उन पे पुलिस की टीम्स एक्टिवली काम कर रही हैं। और मुझे उम्मीद है कि जो एक आम जनमानस में जो इन्फॉर्मेशन है कि कोई पर्टिकुलर आदमी या व्यक्ति जो है नशे का आदी है या नशा बेचता है, तो वो जानकारी को जो है पुलिस लीगल तरीके से उसमें जो हमारा एक्शन बनता है हम ले रहे हैं और ये कार्रवाई आगे भी जारी रहेगी। मुझे उम्मीद है कि और भी इस तरह की चेन्स को हम ब्रेक करेंगे, क्योंकि चिट्टे का जो तंत्र है उसमें क्वांटिटी बहुत कम जो है वो सप्लाई नेटवर्क्स में देखी जाती है, लेकिन नेटवर्क को समझने में एफर्ट्स लगते हैं और उसको एक काफ़ी लंबी चेन जो है वो सामने आती है जब किसी भी तरह के अच्छा केस पुलिस टीम द्वारा किया जाता है। हमारा प्रयास है कि उस चेन को पूरी तरह से ब्रेक किया जाए और हर उस मेंबर को जो चेन का मेंबर है, चाहे वो सिर्फ एडिक्ट है, पेडलिंग नहीं करते, उसको भी आइडेंटिफाई किया जाए, उसके पेरेंट्स को इन्वॉल्व किया जाए, ताकि काउंसलिंग और अन्य जो अवेयरनेस मेथड्स है उसको भी हम यूज़ करें और जो पेडलिंग का काम करें, जो इस व्यापार से पैसों को कमाने की इच्छा रखते हैं और वैसा कर रहे हैं, उनको फाइनेंशियली भी टारगेट करके उनके फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन भी किए जाएंगे। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि आने वाले समय में ये हमारा प्रयास है कि हर एक इस चेन को तोड़ा जाए और हर न सिर्फ हेडक्वार्टर्स पे बल्कि कांगड़ा ज़िले के सभी एरियाज़ में जो है टीम्स इस पे एक्टिवेटेड हैं और हर एक SHO को जो है टारगेटेड वे में इसमें जो है कार्य करने के जो निर्देश दिए गए
मैम, जानना चाहेंगे, धर्मशाला शहर में बाइक चोरी के भी मामले जो है वो सामने आए हैं, क्या उस पर कार्रवाई जो अभी की गई है, जो चोरी हुई है क्या वो वापस पुलिस ने रिकवर कर ली है?
हैं। इसमें हमारे पास जो है शीला चौक एरिया से जो है कंप्लेंट्स काफ़ी लगातार आ रही थी, जिसमें 4 मोटरसाइकिल जो हैं एक एरिया से चोरी हुए थे डिफरेंट टाइम्स पे। तो इसमें पुलिस टीम द्वारा जो है डेटा एरिया से डेटा कलेक्ट किया गया और कांगड़ा ज़िले में जो है उसके कांगड़ा पुलिस स्टेशन में भी उसके लिंक्स मिले। तो अभी तक फ़िलहाल जो है 5 मोटरसाइकिल इसमें जो है बरामद कर लिए गए हैं और इस गैंग के जो मेंबर्स हैं उनको अरेस्ट किया गया, उनसे फर्दर पूछताछ की जा रही है। क्योंकि कांगड़ा पुलिस स्टेशन और धर्मशाला पुलिस स्टेशन दोनों जगह ये मामले दर्ज हैं, तो फिलहाल जो है रिमांड को ट्रांसफ़र करके कांगड़ा पुलिस स्टेशन की टीम जो अभी इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ा रही है और कुछ अन्य साथियों का भी उसमें पता चला है जिनको पुलिस जो है जल्दी अरेस्ट करेगी। और मुझे उम्मीद है कि इसमें और भी जो टू व्हीलर्स चोरी हुए हैं खासकर कांगड़ा जिला में, उसके बारे में हमें जानकारी और मिलेगी।
मैम, ये जो पकड़े गए हैं ये यहीं के हैं या किसी और राज्य के?
ये लोग लोकल ही हैं और इसमें जो है ज़्यादातर लोग जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में डिफरेंट तरीके के काम करते हैं। कुछ लोग रेस्टोरेंट्स में काम करते हैं, कुछ लोग यहाँ पे रेंटेड अकोमोडेशन में रह रहे हैं। इस तरह का डेटाबेस भी पुलिस तैयार कर रही है। और जैसे मैंने कहा कि इसमें अभी हमें उम्मीद है कि और भी लोग इस गैंग के मेंबर्स हैं और ख़ासकर ये चोरी की हुई बाइक्स को जो फर्दर बेचा कैसे जाता था और कौन लोग इसको परचेज़ करते थे, उस पर पुलिस अभी फिलहाल आगे जो इन्वेस्टिगेशन करेगी।
मैम, एक मामला चटियार का आया था, आज कुछ ग्रामीण भी यहाँ पर आपके साथ मिलने के लिए आए थे, क्या कुछ अपडेट है उस मामले को लेकर?
देखिए, चड़ियार में कुछ समय पहले जो है एक डेथ केस जो है सामने आया था, जिसमें पुलिस की टीम द्वारा जो डेड बॉडी है उसको सीज़ करके उसको जो है पोस्टमार्टम के लिए टांडा रेफ़र किया गया था और टांडा में उसका पोस्टमार्टम और अन्य जो फॉरेंसिक एविडेंसेस होते हैं उसको गैदर किया गया। मौके का जो निरीक्षण है फॉरेंसिक की RFSL की टीम द्वारा भी किया गया था और वहाँ से उन्होंने भी साक्ष्य इसमें जुटाए हैं। लेकिन इसमें परिवार जो आज मुझे मिलने आए थे लोग, उनको कुछ एप्रीहेंशंस हैं कि ये जो है नॉर्मल सुसाइड केस नहीं है और ये होमिसाइडल केस जो है उनको ऐसा एप्रीहेंशन है। तो उस सिलसिले में वो इसमें एक डेडिकेटेड टीम से इन्वेस्टिगेशन चाह रहे थे और आज इसमें जो है एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन जो कर दिया गया है और उसमें सीनियर अधिकारी हेडक्वार्टर से एडिशनल SP city जो है वो उसको सुपरवाइज़ करेंगे और वीकली मुझे एक रिपोर्ट उसमें सबमिट करेंगे कि क्या उसमें प्रोग्रेस है। तो अभी हमारे पास पोस्टमार्टम रिपोर्ट प्रिलिमिनरी तो आई है, लेकिन जो अभी विसरा और RFSL से रिलेटेड रिपोर्ट्स हैं उनको हमें अवेटेड है और उसमें हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जल्द से जल्द वो रिपोर्ट्स पुलिस को दी जाएँ। इसके साथ ही वहाँ के जो विटनेसेस हैं और क्योंकि ये एक लड़की से उस डिजीज्ड की जो मित्रता और इस तरह से उसकी जान पहचान और शादी की विषय पे भी इसमें कुछ बातें सामने आई, तो उस एंगल पे भी पुलिस जो है इन्वेस्टिगेट करेगी और जो भी शक के दायरे में लोग हैं और जिन लोगों को भी इस विषय में पुलिस से कोई जानकारी साझा करनी हो तो चाहे वो सीक्रेट तौर पे करना चाहे तो हमसे जो है सीक्रेटली कोई भी इंफॉर्मेशन इस मामले में शेयर करें ताकि इस मामले को जड़ तक जो है समझा जा सके और जो भी लीगल प्रक्रिया है उसको पूरा किया जा सके।
Thank you.